इस अफसोस के साथ मत उठो कि कल तुम कुछ हासिल नहीं कर पाए, पर ये सोचते हुए अब और जागो कि आज तुम क्या हासिल कर सकते हो। यानी कल जो विफलताएं आपके जीवन में आई वो चली गई है, अब उसे आप नहीं सुधार सकते और नहीं उसे सफलता में बदल सकते हैं। तो उसका विचार करके अपनी विफलताओं से निराश क्यों होना, अपनी हिम्मत को क्यों तोड़ना। क्यों ना हम आज के बारे में सोचें, अपने भविष्य के बारे में सोचें कि हम क्या आज ऐसा कर सकते हैं जिसे हम अपने भविष्य को संवार सकें, उन्नति के मार्ग पर आगे बढ़ सकें। इसीलिए जब भी सुबह आप उठें तब अपनी कल की विफलताओं के के बारे में न सोचकर आज एक सकारात्मक, एक नई ऊर्जा के साथ उठें कि आज हमें ये ये करना है और हम इन कार्यों को कर सकते हैं। इस आत्मविश्वास के साथ जगें तो आपके वो कार्य जरूर होंगे और भविष्य को आप जरूर संवार सकेंगे। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 26 मई रविवार का यानी वीकेंड का दैनिक राशिफल। सबसे पहले आ जाते हैं आज के पंचांग पर। तो ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि आज है जो कि शाम छः बजकर छः मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मूला नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है जो कि प्रातःकाल दस बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज धनु राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। साध्य योग आज के दिन बन रहा है। वहीं शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से सायं छः बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं ग्रह नक्षत्र और चंद्रमा की स्थितियों के आधार पर आज के दैनिक राशिफल पर कि आज आपका दैनिक जीवन कैसा रहने वाला है। आज चूंकि प्रदोष काल हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण काल होता है और इस काल को शिव का भी प्रिय काल माना जाता है, इसीलिए प्रदोष काल में जो भी कार्य किए जाते हैं उनका कई गुना अधिक फल हमें प्राप्त होता है। तो आज मैं कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी जो कि आपको प्रदोष काल में करने पर बड़ी सफलताएं हासिल होगी, आपकी इच्छाएं पूर्ण होगी और आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। तो आप इन उपायों के लिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम बनते चले जाएंगे। आज के दिन पेरेंट्स का भी आपको साथ मिलेगा। मित्रों के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। वहीं आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश आज के दिन खत्म हो जाएगी। इस दिन शाम के समय शिव तांडव स्त्रोत का पाठ जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छः। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन सोच समझकर अपने कार्यों को करें, किसी और पर अपने कार्यों को न थोपें। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी विशेष लाभ प्राप्त होगा। आज के दिन अपने कार्यों को गुप्त तरीके से करने का प्रयास करें। आपके लिए यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आपको प्रदोष काल के समय शमी के पत्र को साफ करके पानी से धोकर शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए और ओम नमः शिवाय का 11 बार जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन व्यापार में आप कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन करेंगे। सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर दिखाई देंगे। व्यापार में कुछ नए बदलाव आपके द्वारा किए जा सकते हैं। परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। लाइफ पार्टनर के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। इस दिन आपको प्रदोष काल के समय धतूरे के पत्ते को पहले साफ पानी से धो लेना चाहिए और उसके बाद में उसे दूध से धोकर शिवलिंग पर अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन बाहर न निकलकर अपने परिवार वालों के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएं। ननियाल से कुछ लोग आपके घर में आएंगे, जिससे घर का वातावरण बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन रिश्तों में माधुर्य बढ़ेगा। इस दिन आपको प्रदोष काल के समय शिव मंदिर में जाकर भगवान को सूखा नारियल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफ़ेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आध्यात्मिक कार्यों में निकलेगा। आज के दिन आप आत्ममंथन करेंगे। आपके फ्रेंड्स के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। पेरेंट्स का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। आज के दिन मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा आपके घर में रखी जाएगी। इस दिन आपको प्रदोष काल के समय शिवजी को दही में शहद मिलाकर उसका भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आर्थिक स्थिति आज आपकी उन्नत रहेगी, परंतु आज के दिन आपको अपनी डिसीजन मेकिंग को स्ट्रांग रखना होगा। आज के दिन माँ के साथ में विवाद न करें। आज के दिन प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन के कार्यों को भी टाल दें तो बेहतर रहेगा। आपको प्रदोष काल के समय सवा किलो साबुत चावल और कुछ मात्रा में दूध लेकर शिव मंदिर में दान कर देना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा छः। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज आपके पराक्रम, इनर स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी। आपको अपने कजन्स के साथ और भाई बहनों के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताने का अवसर प्राप्त होगा। आज के दिन यात्राएं आपके लिए बेहतर और सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें डेफिनेटली आपको बड़ी सफलता के योग बनेंगे। इस दिन आपको प्रदोष काल के समय शिव मंदिर में जाकर शिवजी और माता पार्वती को एक साथ मौली यानी कलावे के साथ सात बार लपेट दें और ध्यान रखें सात बार धागा लपेटते समय उसके बीच कोई भी तोड़ नहीं होना चाहिए, यानी उस धागे में कोई गांठ नहीं होनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन रोजमर्रा के लाभ में वृद्धि होगी। आज के दिन आपके कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। कुटुंब में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है। सामाजिक कार्यक्रमों में आपकी भागीदारी आज के दिन बढ़ती हुई दिखाई देगी। आज के दिन आप अपनी वाणी से सबको मोहित करते हुए दिखाई देंगे। इस दिन आपको प्रदोष काल के समय शिव मंदिर में जाकर एक घी का दीपक और एक तेल का दीपक जरूर लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन भ्रमित न हो, मन को शांत रखें। थोड़ा सा मन उद्वेलित रहेगा तो बड़ों से ज्ञान प्राप्त करें, उनके मार्गदर्शन से आपका मन शांत हो जाएगा। धार्मिक पुस्तकों को पढ़ने में आपकी रुचि आज के दिन बढ़ेगी, जो कि आपकी मानसिक शांति को बढ़ाने में सहायक साबित होगी। इस दिन एक कटोरी में थोड़ा सा शहद लें और फिर अप, इसमें से एक उंगली की मदद से शहद निकाल लें और उसे शिवजी पर शिवजी को भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस करके अपने जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास करें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में ना करें, धैर्य से जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको बहुत अच्छी सफलताएं देखने को मिलेगी। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। इस दिन दूध में थोड़ा सा केसर मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। दूध चढ़ाते समय मनी मन ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज आपके मित्रों की संख्या में वृद्धि होगी। आपके जीवन में कुछ कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। यदि आपने किसी को उधार दे रखा है तो वो व्यक्ति आज आपका उधार चुका कर जाएगा। आपको भगवान शंकर को ग्यारह बेलपत्र प्रदोष काल के समय अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन घर में मेहमानों के आगमन से घर का माहौल बहुत ही हेल्दी रहेगा। आज के दिन आप अपने भविष्य को लेकर कुछ रणनीति तय करते हुए दिखाई देंगे। पिता से कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आप डिस्कस कर सकते हैं और आपके फादर आपके हर कार्य में आपका पूरा सहयोग करते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से आप सभी पेंडिंग कार्यों को वन बाय वन पूरा करते चले जाएंगे। आपको प्रदोष काल के समय शंकर जी का अभिषेक पंचामृत से करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। तो ये है 26 मई रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।